क्वालिटी जो होती है ना, उसका इमोशन से गहरा रिलेशन होता है। अगर इमोशन सही नहीं है तो क्वालिटी भी सही नहीं होगा। तो कहने का जो तात्पर्य है वो कुछ इस प्रकार से है कि अगर आप काम में भावना नहीं मिलाते हैं ना, तो फिर तो वो काम आम हो जाता है, उसका कोई महत्व नहीं रहता है, वो क्वालिटी वर्क नहीं होते हैं। उसमें कुछ क्रिएटिविटी में इमोशन आएँगे ही नहीं। मानव जीवन क्रिया प्रधान नहीं है, कर्म प्रधान है। क्रिया में जब तक नियत ना हो तब तक उसके फल का निर्धारण नहीं होता। और नियत जो है ना, उसमें शिद्दत देखी जाती है। अगर नियत सही हो तो शिद्दत देखी जाती है, जुझारूपन, लगनशीलता उसमें देखा जाता है। तो ये जो जुझारूपन है, लगनशीलता है, ये लगनशीलता बाजारों में नहीं मिलती। यही डिसाइड करती है कि आपका कार्य कितना ज़्यादा फलीभूत होने वाला है। इमोशन हटा दीजिए तो कोई महत्व ही नहीं है। अब इस बात को देख लीजिए कि अक्सर लोग बातचीत करते समय नज़रें नीचे कर लेते हैं, तो ये कहाँ की समझदारी है? आप माँ को देखे होंगे अक्सर कि जनरली बच्चे बहुत ज़्यादा बदमाशियाँ करते हैं, तो माँ क्षमा करते जाती हैं, क्षमा करते जाती हैं, सहते जाती हैं, सहते जाती हैं। तो आसपास में जब ऐसी चीज़ों को आप देखते हैं कि बच्चे बदमाशियाँ कर रहे हैं और माता-पिता उसे अनदेखा कर रहे हैं, तो इसके पीछे कारण क्या होता है? रिश्ता जो होते हैं ना, वो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। सत्य जितने महत्वपूर्ण नहीं होते, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण होते हैं।
तो रिश्तों में खास किस्म का सुख होता है। आप वो सारे कार्य कर सकते हैं रिश्तों के माध्यम से जो कार्य आप आमतौर पे नहीं कर सकते। आप देख लीजिए, एक लड़का लड़की को साथ रहने की इजाज़त नहीं होती। वो कितने देर तक पार्क में रह सकते हैं? छिपते छिपाते ना। अगर पार्क में है, एक दूसरे को मान लीजिए हग कर रहे हैं या शेक हैंड कर रहे हैं, तो ऐसे कोई भी कार्य वो कर रहे हैं। आप यहाँ पे इस बात को समझने की कोशिश कीजिए कि एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, लेकिन वो भी समाज से डर करके। पर हस्बैंड वाइफ जब वो हो जाते हैं, एक रिश्ते के सूत्र में बंध बंध जाते हैं, तो तो उन्हें लाइसेंस मिल गया एक साथ रहने का। पुत्र जो होता है वो माता-पिता के संतान होते हैं, उनके प्यार की निशानी होते हैं ना। तो पुत्र के रूप में अगर आप अच्छे पुत्र हैं, अच्छे बेटे या बेटी हैं, तो आप वो सारे काम कर सकते हैं जिससे आपके माता-पिता को सुकून या सुख मिले। अब माता-पिता को सुकून या सुख मिले, जब आप वो सारे कार्य कर, करते हैं तो ऊपर वाला जो है ना वो आप पे प्रसन्न होता है। भलाई का काम आप करते हैं, ये सबसे बड़ी पूजा है। ये रिश्ते में बंध कर ही आप कर सकते हैं, ऐसे आप करना चाहिएगा तो नहीं हो पाएगा। जहाँ अच्छाई है वहाँ अच्छे लोगों को आकर्षित हो जाना स्वाभाविक बात है। अच्छे लोग अच्छाई की ओर खींचे चले जाते हैं और बुरे लोग बुराई की ओर खींचे चले जाते हैं। ये स्वाभाविक गुण है, इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। और अच्छे लोग कमजोर नहीं होते, सहनशील होते। तलाक शब्द कभी बना ही नहीं हिंदू धर्म में, तो तलाक एग्जिस्ट ही नहीं करते, अस्तित्व में ही नहीं है। कोई तो कारण होगा।
जीवन साथी की संज्ञा दी गई, यानी जीवन भर का साथी, कुछ तो जन्म जन्म के साथी, कुछ सात जन्मों के लिए एफडी करा लिए। तो रिश्ते इतने खूबसूरत हैं, तभी तो ये सब शब्द जन्मे हैं। तो ये सारे शब्दों को समझना होगा। और सुधरने के लिए इंसान को क्या चाहिए? सुधरने के लिए इंसान को बस एक पल चाहिए, बस एक पल। कोई ज़्यादा समय नहीं लगता सुधरने में। एहसास चाहिए। अगर आपको एहसास हो गया कि आप गलत हैं और सामने वाला सही है और आप उनके साथ गलत कर रहे हैं। मान लीजिए कि हमें एहसास हो गया कि हम गलत हैं और सामने वाले के साथ हम बहुत गलत कर रहे हैं, सामने वाला एकदम सही है, सदा से मेरा भला चाह रहा है, तो जिस पल में यह एहसास हुआ उसी पल में इंसान यू टर्न मारता है। जब उसे लग गया कि आगे पुल टूटा हुआ है, हम गलत रास्ते पर हैं, हमारा मान सम्मान के बजाय अपमान और ब-, बदनामी हो रही है, अपमान अपयश फैल रहा है, तो हम क्यों उस राह पे चलेंगे। अब हमने यू टर्न मारा तो जो अगले के चेहरे पे एहसास होगा, जिसके साथ हम गलत कर रहे थे उसके साथ हमने अच्छा करना शुरू किया, तो जो अगले के चेहरे पे एहसास होगा ना, वो कमाल का एहसास होगा। उस समय ये देवत्व भाव है। एक तो भावनाएँ, ऊपर से रिश्तों की परत चढ़ी हुई है, तो समाज वाले आसपास वाले बोलने वाले नहीं है। और जहाँ पे लोग मिलजुल करके रहते हैं वहाँ तो सुमति रहती है। एक तो अच्छा कार्य हो, क्वालिटी वर्क हो, ऊपर से मिलजुल करके रहें, अच्छाई के लिए संगठित है। You are organized for a well purpose, for the purpose of welfare. सोचिए कहाँ जाएगी लाइफ। वो जीवन सार्थक मानी जाती है। तो उसके इंतजार में लोग सहते रहते हैं, माता पिता सहते रहते हैं, पति पत्नी भी एक दूसरे के लिए सहते रहते हैं, सच्चा दोस्त भी सहता है कई जगह पे।
हर रिश्तों में कुछ ना कुछ तो सहना पड़ता ही है। अगले को समझाने के लिए पहले उसे समझना पड़ता है। और ज़िंदगी कितनी बड़ी है ये मत देखिए, कितनी खूबसूरत है ये देखिए। एक साल इंसान तैयारी करता है एग्ज़ाम का, एक साल पूरा, लेकिन एग्ज़ाम का जब रिजल्ट आ जाता है तो पिछला सारा किया हुआ मेहनत भूल जाता है। फर्स्ट डिवीजन आते ही, टॉप करते ही, बेहतरीन मार्क्स मार्क्स लाते ही पिछला सारा मेहनत का उसे ज्ञान नहीं रहता। वो बहुत खुश रहता है, सोचता है सौदा सस्ता है। कोई तो कारण होगा। कोई भी पत्नी अपने पति को दूसरे के साथ देख करके विचलित हो जाती है और पति भी विचलित हो जाता है। यही तो कारण है। तलाक शब्द से तो इंसान को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। वो सोचते हैं कि किसी भी तरह से मेरा रिश्ता बच जाए और सब कुछ नॉर्मल हो जाए किसी भी तरह से। माँ सोचती है कि किसी भी तरह से मेरा बेटा सुधर जाए और अन्य बेटों की तरह मेरा कहना मानने लगे, अच्छाई की राह पे चलने लगे, अच्छे अच्छे काम करने लगे। तो जैसे ही वो गुडी गुडी वर्क करने लगेगा तो लाइफ हैप्पी हैप्पी हो जाएगी। ये तो इम्पोर्टेंट चीज़ ना है, समझना है। और ज़िंदगी में कब एहसास हो जाए किसको कौन जानता है। पर इतना भी लंबा इंतजार नहीं होना चाहिए। उसके लिए सत्य की कसौटी सही है, कर्म करना जरूरी है। जब हम लोग बच्चे होते हैं तो कुछ कर्म ऐसे हैं जो हम लोगों को करने ही करने होते हैं, जैसे मुंह धोना है, उसके बाद लैट्रिन जाना है, फिर उसके बाद स्नान करने हैं। तो ऐसे करके मुंह धोना, लैट्रिन जाना या स्नान करना, ये जो भी कार्य है ये सब निश्चित है। ये इससे कोई खाना खाना, ये सब सांस लेना, ये सबसे कोई इंसान मुक्त नहीं हो सकता। ये सब करके ही इंसान मुक्त हो सकता है। ठीक उसी प्रकार से ये सब एक के अनुसार ही अगर हमें बड़े हुए तो घर खर्ची चलाना है, रोटी, कपड़ा, मकान, ये तीन बुनियादी ज़रूरत है। रहने के लिए आवास चाहिए ही, उसके बाद भो, भोजन भी चाहिए, वस्त्र भी चाहिए। तो ये सब बुनियादी आवश्यकताएँ हैं, ये सब चाहिए ही चाहिए। तो इसके लिए तो खटेंगे ही। इसके लिए इंसान आठ घंटे ड्यूटी करता ही है दूसरे की, ताकि ये इन सबसे मुक्त हो जाए। कुछ लोग इससे ज़्यादा भी करते हैं, लेकिन ये तो गुलामी हो गई ना। कहा जाता है जितनी चादर है उतना ही पैर फैलाइए। तो चादर को क्यों ना बड़ा कर दिया जाए? चादर बड़े बड़े होंगे तो पैर स्वतः बड़े होंगे। तो चादर बड़ा करने का मतलब क्या है कि इंसान अगर मान लीजिए कि अब आठ बजे से लेकर के तीन बजे तक ड्यूटी किया, सात बजे से लेकर तीन बजे तक ड्यूटी किया, वो मान लीजिए, तो सात से तीन अगर ड्यूटी किया, ठीक है, आते जाते सब मिला दिया, सात से तीन ड्यूटी कर दिया, तो सात बजे के पहले का समय तो उसका अपना है, वो वो भोजन वस्त्र आवास से मुक्त होने के लिए कर रहा है। और तीन बजे के बाद का समय उसका अपना है, तो वहाँ तो वो भोजन वस्त्र चादर लंबा करने के लिए मेहनत करेगा ना, वहाँ तो चादर लंबा करेगा ताकि भविष्य में वो और लंबे पैर फैला सके। पैर का मतलब क्या? इच्छा, और लंबी इच्छा कर सके, और लंबा सामर्थ्य का प्रदर्शन कर सके, और लंबी मेहनत को दिखला सके। तो ये एक महत्वपूर्ण बिंदु है कि आप एक्स्ट्रा समय में खुद को दो चीजों से मुक्त कर लीजिए। एक धन के अभाव से मुक्त कर लीजिए, धन की कमी नहीं होनी चाहिए, नहीं तो इस अर्थ के युग में आप फेंका जाइएगा। अर्थ के युग में आपका फेंका जाना लाजमी सी बात है, अगर धन की कमी है तो आप किसी के काम आइएगा ही नहीं।
तो एक तो महत्वपूर्ण बात यह है, पैसे क्या पेड़ पे उगते हैं? तो हाँ भाई, पे, पेड़ ही तो है। अगर हम कुछ सीखे हैं उसके अनुसार जॉब करते हैं तो हमने एक पेड़ ही तो बना लिया है जिसमें निश्चित टाइम पर एक निश्चित फल निकलते हैं और उससे हमारी दिनचर्या की एक मासिक दिनचर्या की पूर्ति हो जाती है। पैसे तो पेड़ पे उगते ही हैं, उस पेड़ के नाम अलग हैं। कौशलता के पेड़ पे ही तो वृक्ष धन के उगते हैं। सरस्वती तो वो बीज है जिससे लक्ष्मी की फसल तैयार होती है। बात बहुत बड़ी कह दी है, लेकिन अभी उस दिशा में नहीं जाना है। जिसके पास सरस्वती है, न चाहते हुए भी लक्ष्मी का उत्तराधिकारी वही है, वरना इस भाग दौड़ भरी जिंदगी में कौन किसको पूछता है। जिससे जरूरत है उसी को लोग पूछते हैं, नहीं तो सब अपनी अपनी दुनिया में मगन है। एक दौर ऐसा था जब हमारे कोचिंग थे तो पचासों जगह से दिन भर में कॉल आते थे, सर ये, सर वो, सर वैसे, सर ऐसे, और आ, आपके सर फोन बंद बंद करके या दूसरी जगह रख देते थे, बंद करके रख देते थे, साइलेंट नहीं करते थे। और लोग जानते भी थे कि इस टाइम में बंद रहेगा। क्लास आवर इसका कर्म इसके लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, और जो होने थे वो तो हो गया, उसे टा, टाला तो नहीं जा सकता। बहरहाल, लेकिन हाँ, जैसे ही उस कर्म से निजात पाए, अगले के लिए हमेशा तैयार, कॉल बैक करके जरूर पूछना है कि बात क्या थी, और वही मान सम्मान इज्जत देना। रिश्तों की मर्यादा तो समझनी ही होगी ना। कोई भी इंसान रिश्तों से होने वाले सुख इतने ज्यादा हैं कि उसको गंवाना नहीं चाहता। रिश्ते वो रास्ते हैं जिसके सहारे इंसान जिंदगी से मौत का सफर तय कर लेता है सुकून से। रिश्ते बागीचे हैं, अगर अच्छे हो जाए तो, और नहीं तो रिश्ते बोझ भी है।
क्योंकि जाना तो उधर ही है। तो समाज में एक पहचान होनी चाहिए ना, परिवार से ही तो पहचान होती है। अब परिवार में <coughs> एक भी सदस्य कम है तो लोग चढ़ जाते हैं, ताना मारने लगते। वहीं से तो अभद्रता, अकड़पन लोग दिखाना शुरू करते हैं। बना तो नहीं सकते, बिगाड़ने के लिए तैयार है। तो आपको तो इसको समझना होगा। कर्म ऐसे करने चाहिए कि यज्ञ किया जाए, लोगों को लगे कि यज्ञ हो रहा है। हमें किसी को ठेस नहीं पहुंचानी, लेकिन अपनी बात जरूर रखनी। अपने आप को भी तो ठेस नहीं पहुंचे इसका ध्यान हमें ही रखना है ना। लेकिन अतिक्रमण नहीं करना चाहिए। हमारी सीमा हम तक है, हम अगले की सीमा में घुस करके उसको दंडित क्यों करें, उसको अनावश्यक तौर पे प्रताड़ित क्यों करें, जब आवश्यकता ही ना हो, सिर्फ इसलिए कि हम काबिल बन रहे। ये बात बहुत घटिया लगती है। बात समझने की कोशिश कीजिए। लोग जी रहे हैं अपनी जिंदगी, उन्हें जीने देना चाहिए, है कि नहीं? लोग अपनी जिंदगी जी रहे हैं तो उन्हें जीने देना चाहिए। आपको भी अपनी जिंदगी जीने का हक है। तो इसलिए लोग सहते रहते हैं, सहते रहते हैं, गंवाना नहीं चाहते। इसी दौरान एक गलती लोग करते हैं कि सुसाइड कर लेते हैं। कठिनाइयों का स्तर जब बढ़ जाता है तो सुसाइड कर लेते हैं। कहा जाता है कि सबसे बड़ा दुश्मन वो होता है जो आपको खुद न मारे, ऐसे हालात पैदा कर दे कि आप खुदकुशी करने के लिए मजबूर हो जाए। ये सबसे बड़ा दुश्मन होता है। तरपा तरपा करके मारे। जब आपको ये लगे कि जिंदगी मौत से बदतर है, तभी आप खुदकुशी करते हैं। तो ऐसे केस में बॉलीवुड में ये बहुत ज़्यादा देखा जाता है। सुशांत सिंह राजपूत के केस में देख लीजिए क्या हुआ था, जिया खान के केस में देख लीजिए, कुछ तो हुए होंगे।
तो यहाँ पर एक दूसरे को समझने की ज़रूरत है, समझने की ज़रूरत है। और ट्रिमिंग भी ज़रूरी है रिश्ते में, क्या रखे क्या नहीं रखे ये बहुत आवश्यक है। अगर दोस्ती बनाने तो धर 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 दोस्त बना लिए, एक नया स्कूल में गए, ये गलत बात ना है। खैर मित्रता पे कभी और टॉपिक बना देंगे। लोग रिश्तों को क्यों झेलते हैं? क्योंकि मनुष्य, कोई बच्चा जन्म लेता है तो जन्म से वो बुरा नहीं होता है, वो तो उस समय ब्लैंक पेपर होता है, एकदम कंप्लीट ब्लैंक पेपर। उसमें तो कंटेंट्स डाले जाते हैं, उसके सॉफ्टवेयर में मेमोरी अपलो-, अपलोड की जाती है। तो उसे जो सिखाइएगा वही ना वो सीखेगा। तो उसे हम लोग सिखाते क्या है? उसे हम लोग सिखा देते हैं कैसे झगड़ा करना है, कैसे हम लोग नहीं भी सिखाते हैं तो वो कॉपी कर लेता है, ऑब्जर्व कर लेता है। जो आसपास के माहौल में है, कोई अब्यूजिंग कर रहा है तो वो चीज़ें वो ऑब्जर्व करेगा ना, स्वतः करेगा, बताने की जरूरत भी नहीं है। तो जो वो ऑब्जर्व कर रहे हैं वही ना आपके सामने रखेंगे। तो आपको, आपने बुराइयां दी और जब आपको बुराइयां वो दे रहे हैं तो आपको लग रहा है कि अरे ये क्या हो गया, ये क्यों दे रहा है ऐसा। ऐसा नहीं है, अपनी ही करनी का फल है अच्छाइयां और बुराइयां, जहां जाएंगे साथ चलेगी अपनी परछाइयां। इसको ध्यान में रखना है। तो परछाई करनी ही अच्छा बना लीजिए, परछाई से पीछा छुड़ाने की आवश्यकता क्या है, परछाई अच्छी बना लीजिए। तो देखिए सितारों के आगे जहां और भी होंगे, जिंदगी के इम्तिहान और भी होंगे। आपको तो आगे जाना ही है ना सितारों के आगे। काम को चुराइए, समय को चुराइए और सही दिशा में निवेश कर दीजिए समय को। समय को व्यर्थ गंवाना अलग चीज है और निवेश करना अलग चीज है। आजकल चला हुआ नहीं है यूट्यूब पे, कोई पागल की तरह गाना गाने लगता है बीच रोड पे, आऊं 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 करने लगता है। तो किसी तरह वो पब्लिक का ध्यान अपनी ओर खींच रहा है। तो जब पब्लिक का ध्यान कोई अपनी ओर खींचेगा तो उसका व्यूअर बढ़ेगा ही बढ़ेगा, उसके व्यूज बढ़ेंगे ही, लाइक कमेंट बढ़ेंगे ही, क्योंकि वो उतना डेयरिंग किया। इसका कोई शॉर्टकट नहीं है, कोई टेक्निक नहीं है। किसी भी तरह से कुछ भी करके इंसान यूट्यूब पे पैसे कमा रहे।
कौन समझते हैं अच्छे लोगों को? तो वो तो जुड़े रहने चाह रहे हैं, कोई चीख चिल्ला करके कमा रहे थे। एक औरत, याद है? कोई हंस हंस करके पागल की तरह कमा रही थी। तो एक से एक नमूने लोग हैं। अब जिसके पास कंटेंट नहीं है, वो क्या करे? माँ के पेट से तो कोई अशोक सर बन करके नहीं आता। तो फिर इंसान को गलती का एहसास होता है, वो अच्छा करने लगता है, अच्छा करने लगता है, अच्छा करने लगता है। अपनी गलती का एहसास होता है और वो सोचते हैं कि एक दिन सब ठीक हो जाएगा। इसलिए तो रिश्तों में आगे बढ़ते जाते हैं लोग। और जब सामने वाला इस हद तक जैसे लोभी हो, कई लोग दहेज के लोभी होते हैं, तो इस हद तक लोभी होते हैं दहेज के कि वो गला दबा कर मार देते हैं। तो औरतें लोग जान भी जब गंवाती हैं लेकिन अपना ससुराल नहीं छोड़ती। लड़कियाँ जान भी गंवाती है लेकिन अपने पति का घर नहीं छोड़ती है। कारण क्या है? रिश्तों को बचाना चाहती है और सोचती है कि एक दिन सब ठीक हो जाएगा, पति हमको समझ लेंगे। और दहेज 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 के नाम पे चल रहा है तांडव। तो पैसा एक अच्छा सेवक है, जीवन जीने के लिए जरूरी है, लेकिन सबसे बुरा मालिक है। तो लोभी के मन में तो लोभ के रूप में वो अपना कपार पे बैठा लिया, सिर पे बैठा लिया पैसे को, तो क्या होगा? तांडव होगा ही। हमें रिश्ते बचाने हैं, कमजोरी नहीं दिखाने हैं, यहाँ पे समझना चाहिए। और जो चीज़ें हमसे नहीं संभल रही है वहाँ से हमें गिव अप कर देना ही चाहिए। लेकिन लोग नहीं मानते हैं, वही रहना चाहते हैं। एक ढकोसला है कि लड़कियाँ आती हैं डोली में मायके से, जाती हैं ससुराल से अर्थी पे, इसलिए उस राह पे चल पड़ते हैं लोग। पर ये बकवास है, जिंदगी नाम है जीने का, अनमोल है। दाल में काला हो तो काला निकालते हैं, दाल ही काली हो तो क्या करें, तो दूसरी दाल पका। अगर पानी में एक कंकर आ गया या कीड़ा है, मक्खी है, तो निकाल कर फेंक दिए। मक्खियों के बीच में हम एक चम्मच पानी डालेंगे तो क्या करेंगे, उसे पियेंगे? हमारे हमसे बड़ा बेवकूफ़ कौन होगा? नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। सद्बुद्धि भी तो होनी चाहिए ना।
लेकिन इतना दबाव होते हैं ना रिश्तों के, रिश्ते बोझ बन जाते हैं। दबाव नहीं होना चाहिए, सहयोगी होना चाहिए एक दूसरे के लिए। आप देख लीजिए, जहाँ पे आपकी मन नहीं लग रहे हो ना, वहाँ पे आप आधा घंटा भी रुकिएगा तो ऊ आ आउच होने लगेगा। लेकिन जहाँ पे मन लग रहे हो वहाँ पे आठ घंटे बिता दीजिए, फिर भी कहेंगे कि एक घंटा और, जा खत्म हो गया, अभी तो शुरू हुआ था।